आपने सक्षा चाल के उपट नमस्कार आप देख रहें नियूज 18 बिहार जारकंड और मैं हूँ आपके साथ लक्षमी बिहार में इन दिनों लैंड सर्वे का काम जारी है और हर जगह बस लैंड सर्वे की ही चर्चा हो रही है हर कोई परिशान है अपनी समस्या का समाधान खोज रहा है तो इस special bulletin में हम लैंड सर्वे के हर पहलू पर बात करेंगे लेंड सर्वे क्या है, लेंड सर्वे क्यों कराय जा रहा है, लेंड सर्वे के लिए क्या-क्या दस्तवेज चाहिए, लोग लेंड सर्वे का विरोध आखिर क्यों कर रहे हैं, इन सभी सवालों का जवाब हम आपको इस special bulletin में देने की कोशिश करेंगे सरकार लेंड सर्वे के जरीए जमीन को अवैद कबजे से मुक्त कराना चाहती है, लेंड रिकॉर्ड को पारदर्शी बनाना चाहती है, पर लोग कागर्ज और कार्याले के चक्कर में पढ़कर कर परिशान हो रहे हैं देखे, लैंड सर्वे क्या है और इसे क्यों कराय जा रहा है और कौन से दस्तावेज भूमी सर्वेक्षन के लिए जरूरी है, यह हमने आपको बताया अब जनता की बात करते हैं, लोग लैंड सर्वे को लेकर के आखिर परिशान क्यों है, परिशानिया कई तरह की किया है, देखे, सबसे पहले परिशानी यह है कि जमीन से जुड़े हुए दस्तावेज प्राप्त करने में कठिनाई हो रही है, यानि कि जमीन से जुड़े लोगों की बकास, गैर, मजरुआ, भूमी का, क्या होगा? यह सवाल उठता है, सबसे जादा परिशानी जो है वन्शावली बनाने में हो रही है लोगों को, सरपंच से वन्शावली बनाने के चक्कर में आम लोग परिशान हैं, लोकल सतर पर भ्रश्चाचार की शिकायत मि और देखें कारियालाय में भीड और कूव विवस्था से कई लोग जो हैं वो परिशान हैं और कई लोगों को पूरी जानकारी भी लैंड सर्वे को लेकर कर नहीं है अक्सर भाई-भाई में भी लोगों में भी जमीन को लेकर लड़ाई हो जाती है तो ये जब record सरकार के पास चली जाएगी record ऑनलाइन कर दिया जाएगा तो इसे जमीन को लेकर के जो विवाद होता था अक्सर वो कम हो जाएगा तो लेकिन देखे सर्वे के पहले जिस तरह से रयतों और किसानों की परिशानी बड़ी है ये काफी जादा गंभीर मामला है पूर्णिया में किसानों ने लैंड सर्वे पर क्या कुछ कहा है इस रिपोर्ट के जरीए आपको दिखाते है अधिकारी माईक के जरी भीड को सर्वे की जानकारी दे रहे हैं और लोग समझने की कोशिस कर रहे हैं कि उनकी जमीन का सर्वे कैसे हो क्योंकि बिहार में भूमी सर्वेक्षन करा जा रहा है और लोग मारे मारे फिर रहे हैं कल तक जो जमीन अपनी थी आज उसे अपना साबित करने के लिए भागदौड करनी पड़ रही है पुणिया के किसान नेता, अनिरुध महता, धिरेंद्र यादब अभी लेखागार से कागज निकालने आये हैं उनका कहना है कि अभी लेखागार से कागज निकालने में काफी परिशानी हो रही है एक बार में एक ही खाता का खतियान या तेरिज दिया जा रहा है अधिकांश खतियान गायब है को है विधे तया है यह कैँ परिमार्जन के लिए किसी का नाम है जिसे कि रहमेस महता तो तुज भी घंघ हुं Aa सुधार्णे के लिए har 숨 आप को yn सल्के लोगों को एक खतिया अपडेट कराने के लिए महिनों भाग दोड करनी पड़ती है कभी कोई कागज मांगा जाता है तो कभी कोई प्रमान सरकारी कारियाले के चकर काट-काट कर लोग परिशान हो रहे है महिनों चकर काटने के बाद जब सरकारी दफ्तर में काम करवानी की बारी आती है तो अधिकारी दो हजार रुपए तक घूस मांगते है लोगों का आरोप है कि पैसे नहीं देने पर काम अठका दिया जाता है लोग है जो अंदर में काम करते रहे है दूम नूज 18 से बाच्चीत में किसानों ने बताया कि ऑनलाइन रेजिस्टर टू में काफी गड़बड़ी है दोनों का मिलान कर सर्वे करना चाहिए एक ऐसी जमीन है जिस पर कुछ दबंगों ने अवैद कपजा कर लिया है सर्वे में वैसे जमीन को छुड़वाने का भी कानून बनना चाहिए ताकि लोगों को राहत मिल सके यहां कई किसान है और किसान नेता भी है इनों के कहना है कि सर्वे तो हो रहा है वो अच्छी बात है सर्वे से भूमी विवासमाप्थ होगा लेकिन सर्वे के पहले जो जिस तरह से किसानों को या रहयतों को जमीन के कागजात निकालने में परेशानी हो रही है और यहां भ्रस्टाचार भी काफी बढ़ गया है एक कागज निकालने के लिए लोगों को कई बार दोडाना पड़ता है और पैसिक की उगाही हो रही है ऐसे में स्वच और निस्पक्ष कैसे सर्वे होगा ये देखना जोड़ी है कुमार प्रवीन, News 18 सरकार लैंड सर्वे के जरीए जमीन को अवैध कबजे से मुक्त कराना चाहती है लैंड रिकॉर्ड को पारधर्शी बनाना चाहती है पर लोग कागज और कारेले के चकर में पढ़कर के परिशान हो रहे है भूमी सर्वेक्षन, लैंड सर्वे ये शब्द हाजकल बिहार के हर चौक चोरा है और बैठकी में चर्चा का विशय है क्योंकि बिहार सरकार ने भूमी सर्वेक्षन का काम शुरू कर दिया है भूमी सर्वेक्षन में पुराने खतियान को अपडेट किया जा रहा है सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि खतियान आखिर होता क्या है खतियान जमीन से जुला एक दस्तावेच है खतियान में जमीन से जुली सभी जानकारियां होती है जैसे कि जमीन मालिक का नाम, जमीन मालिक के पिता का नाम, जमीन का रखवा, प्लॉट नंबर, मौजा का नाम, चोहद्दी और जिला भी इसमें दर्ज होता है खतियान में पूरा पता दर्ज होता है, प्लॉट के खित्रफल की जानकारी भी होती है जमीन सर्विक्षन क्या है? ये जानने के बाद दूसरा सवाल आता है कि लैंड सर्वे कराया क्यों जा रहा है? इसका मकसद क्या है? दरसल सरकारी जमीन को कबजे से मुक्त कराना, लैंड रिकॉर्ड को पारदर्शी बनाना, अधूरा भूमी अभिलेक अपडेट कराना, भूमी विवाद मालिकाना हक का समाधान, सटीक भूमी अभिलेकों से राजस्व संग्रह में सुधार, साथी भूमी अधिग्रण की प्र दर्शी करना भी सर्वे का मकसत है, लैंड सर्वे को लेकर राजस्व एवं भूमी सुधार मंत्री ने कहा, इस से भरष्टाचार पर लगाम लगेगा, जो अधिकारी, जो करमचारी, भरष्टाचार में या किसी भी तरीके से लिप्त पाये जाएंगे, उनकी खैर नहीं है और अब सुधार शुरू हो गिया है, निचले अस्तर पर कुछ दलाल लोग, जमीन माफिया लोग कोशिस करते थे, अब उनको भी पता लग गया है कि धीरे धीरे अब उनका भी खैर नहीं है लेंड सर्वे क्या है और इसे क्यों कराया जा रहा है, ये साब होने के बाद तीसरा सवाल उठता है कि जिन लोगों को लेंड सर्वे कराना है, उन्हें क्या करना होगा, कहां जाना होगा और कौन से दस्तावेज देने होगे, ये भी जान लीजे स्वगोशना का प्रपत्र, रईयत या वन्षच जमा करें जमाबंदी रईयत जिवीत हो तो स्वगोशना पत्र जमा करें जमेन का रिकॉर्ड और परिमाप भरकर जमा करें खुद वन्षावली तयार कर अंचल शिविर में जमा करें राजस्वरसीद की कॉपी भी जमा करें उक्रे और बदलैन की भूमी का दस्तावेज न्यायाले का आदेश हो तो उसकी फोटो कॉपी वन्शावली पर पंचायत प्रतिनिधी का अस्दाक्षर जरूरी नहीं है खतियान की सच्ची प्रतिलिपी की जरूरत भी नहीं है राजस्वरसीद की अपडेट प्रती आवश्चक नहीं है जबकि खामियों के सुधार के लिए तीन मौके मिलेगे सरकार की कोशिस है कि लैंड सर्वे को सरल और बार दर्शी बनाया जाए पर लैंड सर्वे के लिए कागजात जुटाने में आम लोगों के पसीने चूट रहे हैं शप्रा में भी लैंड सर्वे के लिए लोग सुबह होती ही कारेले पहुँच जा रहे हैं जबकि कारेले 11 बजे खुलता है तो घर का सारा काम छोड़कर के लोग लैंड सर्वे कराने के लिए पहुँच रहे हैं पर वेवस्ताओं की कमी की कारण वहां भी परिशानी लोगों को जहिननी पड़ रही है दफ्तर पर ताला लटका हुआ है और लोग बाहर बैठ कर इंतिजार कर रहे हैं क्योंकि दफ्तर खुलने का समय 11 बजे है लोग सुबह 6 बजे से ही कारेले के पास आकर खड़े हो जाते हैं ताकि उनकी बारी पहले आए और वो जल्दी से अपना काम करवा कर वापस जा सके इतने पहले से आने के बाब भी इनका काम वक्त पर नहीं हो पा रहा है सरकार ने खत्यान को डिजिटल कर दिया है पर रेकॉर्ड रूम में लोगों की भिड़ कम नहीं हुई है जिसका फाइदा बिचॉलिये उठा रहे है मने की जो भी समस्या है वो अपना सर के लगे रख्तिंग लोगों का रूप है कि रेकॉर्ड रूम में व्यवस्थाओं की कमी हैं जिसके कारण लोग परिशान हो रहे हैं सुबस एलाइन में खड़े रहने के बाद भी उनका काम वक्त पर पूरा नहीं हो पा रहा है अगर दस वजे के बाद आते हैं तो उनका नंबर तब तक नहीं आता और वापस लोटना पड़ता है लैंड सर्वे कराने आए लोगों का कहना है कि लैंड सर्वे के कारण उनकी परिशानियां पड़ गई है सरकार ने भले ही बहतर विवस्था के लिए सर्वे शुरू कराया है पर कागजात जुटाना उनकी लिए बहुत मुश्किल हो रहा है कोई विवस्ता नहीं है और सब बहुते हैं कि जह यह लाइन में लगी है कितनी बीडो जाती है बितुब सुबाव का समय है अर्च चार सो पांसव आदमी आते हैं या सुब है च्आप नहीं च्शे वज़े से पहले तो जो था सही था जैसे चल रहा था सही चल रहा था जो आब हो रहा है उसमें परेशानी हो रही है कर्याले में कोई व्यवस्था नहीं है अगर व्यवस्थित रहता यहां पे तो लोग अराम से आकरके अपने कागजात को निकालते और सर्वे में शामिल होते लेकिन जो ब्यवस्थाएं हैं वो कहीं न कहीं परिशान करने वाली है और यही काराने के लोग सुबध 6 बजे से को लेकर के मारा मारी है ग्रामिन शेतर के लोग सरकारी कारेले का चक्कर लगा रहा है हालात ऐसे हैं कि कारेले में पाव रखने तक की जगह नहीं है कोई लाइन में खड़ा अपनी बारी का इंतजार कर रहा है तो कोई धक्का मुक्केकर कैसे भी पहले अपना काम करवाने के फिराक में है सभी के हाथों में एक कागज भी है ये साबित करने के लिए कि जमीन के जिस टुकरे पर उनका दावा है वो उनहीं की है तस्वीर रोहतास के नकल नवीसी कार्या लेगी है जहां लोग लैंड सर्वे करवाने के लिए पहुचे हैं बिना खाए पिये लोग सुबा से अपनी बारी का इंतजार कर रहे है लोगों का कहता है कि कई लोगों का मौखिक बटवारा है तो कई लोगों का खतियान परिवार के किसी एक सदस्य के पास है कुछ लोगों का पारिवारिक बटवारा लगभग 50 या 60 साल पहले हो चुका है और परिवार के किसी एक सदस्य के पास कागज है लोगों का आरोप है कि लैंड सर्वे के कारण लोगों के घर में भी कलह कलेश शुरू हो गए है लोग परिवार का बटवारा हो चुका है, मौकिक उर्प्से नोगों ने बटवारा कर दिया है खानगी बटवारा हो चुका है अब सरकार कहते हैं कि मौकिक बटवारे को खानगी बटवारे को मैं नहीं मानूगा तो यह संभाव है क्या जिसके पोता-पोती हो चुके हैं जो जो जिसका जिसकी मिर्टू हो चुकी है अब वो कह रहे हैं कि हिस्सेदारी की मांग करेंगे उसके आउलाद उसके पोता-पोती मांग करेंगे तो क्या पतस्मिर पेस होगी यह परिवारिक विबाद होगा परिव लेंड सर्वे में कई तरह की गड़बडी का भी आरोप लगाया जा रहा है लोगों में जागरुपता की कमी है इसकी एक बज़ा है लोगों की मांग है कि जिले में मी आई हेल्प यू डेस्क बनाने चाहिए ताकि अगर किसी को कोई परिशानी आ रही है तो वो सही जानकारी सही जगह से हासिल कर सके जो अमले हैं सरकारी जो विभाग है उस विभाग के लोगों में को कहिए कि वो निरंकुस हो चुके है और आपका अंचलकरयाले में कहीं कोई पूछने जाता है कहीं कोई बताने वाला नहीं है कहीं कुछ नहीं है और सर्वे की प्रिष्ट भूमी चाहे वो चकबंदी सर्वे हो या जेनरल सर्वे हो आप इसकी प्रिष्ट भूमी में जाईएगा तो मुझे उम्मीद है कि उस प्रिष्ट भूमी में उस इतिहास को देखते हुए मुकदमों के अंबार हो जाएंगे न्यालेओं में भीन हो जाएगी चो कि आज तक सरकार के द्वारा जितने भी कारकरम चलाए गए हैं किसानों और जिन्नल लोगों के लिए वो लोगों ने गड़बर कर दिया है अपने आप में जैसे आप देखेंगे पिछले दिनों कि सारी चीजों को सारे खाता अप्लॉड खतियान वोगरा को लैंड सर्वे लोगों के लिए टेड़ी खीड साबित हो रही है लोग अधिकारियों का विरोध कर रहे हैं तो अधिकारी भी इस मारा मारी से परिशान हो रहे हैं लोगों का कहना है कि अस्थानी अस्थर पर कई विवाद है खासकर जो जो डोकुमेंट है वो अधिकतत लोगों का वो कंप्लिक नहीं है जिसके कारण विभिन कार्यालेयों में और अधिकारियों के यहां कर्मचारी के यहां भीर लग रही है अजित कुमार न्यूज 18 सासर विहार में लैंड सर्वे लोगों के लिए परिशानी का सबब बन गया है अधिकारी घर घर जाकर लैंड सर्वे करा रहे हैं पर लोगों का रोप है कि सर्वे सही तरीके से हो नहीं पा रहा है अधिकारी लोगों की समस्या सुन करके परिशान है और लोग सरकारी दफ्तरों के चक्कर लगा कर परिशान है ग्रामिनों को क्या-क्या परिशानी हो रही है और लैंड सर्वे में क्या दिक्कत आ रही है ये जाने के लिए नियूजरीन संबाद दाता अमित कुमार ने कुछ ग्रामिनों से बात की है आयो सुनवाते हैं विहार में जमीन सर्वे का काम हो रहा है और कई जोगों पे इस जमीन सर्वे का बिरोध भी हो रहा है क्यों बिरोध हो रहा है लोगों को क्या समस्ते आ रही है हम सीदे लोगों से बात करने आए हैं बात करते हैं लोगों से सबसे पहला बात तो है कि यहां जो बनवस्त पता अधिकारी एनाउंस के ते मिटिंग किये थे मिटिंग में परना फ़लना फारम हम आप मंगलवार को दे देंगे लेकिन फ़ारम दिये नहीं और बलकि वहां गए तो बरावेस में बात किये कि सब हमर बात हुआ तो खेर जो हो तो हम लोग किसी तरह से फ़र्म का जहां तहां से खरीद करके लाना परा फारम अभी जिसे मनने खतियान पूछते हैं तेकिन ही को दादा के परदादा को नाम नहीं बता रहे हैं और वह खतियान कैसे मिलेगा अब खतियान ये सरकार हर समय गल्ती ही करती है ऐसा मतलविए स्कीम करते है कि इसे सबतरखे से पावरी और किसान मर रहे हैं अगर दो सो के खर्द पर तो हजार रूपिया माँग रहे हैं अब बताएक कि जिसके अवायद बसूली भी खिया है इस पर हम चाहेंगे कि यह ब्यहर सरकार के मतलब पत दिकारी है या हमारे बिहार का सिये में उनसे रिक्वेश्ट है कि इस पर मने काम को किया जैसे ही कुछ एलान कर देने से कि यह हम कर दिये और उसके पीछे क्या काम हो रहा है नहीं हो रहा है उसके बारे में उनकी गहराई तक जाना होगा वह जहार को ही जो आभी बोले है ओही चीज तो है यहां काम लेकी सर्वे हो रहा है लें काम काम लेकी सही नहीं हो रहा है आदमी बोले कि आप अपना जितना भी लगाने तो वहां पर दोराय जाता है और इस कारण से लोगों में आकरोस जमीन सर्वे करने वाले जवाज़ेकारी आते हैं तो यह आकरोस उन पर पूरित पड़ता है इन लोगों का पर अल देखना होगा कि सरकार जब इन सर्वे को बेवस्थित करने के लिए आगे और क्या करम उठाती है जो पीरित परसानी लोगों ने बताया है उसे कब तक दुर करती है कैमर्शन अमित के साथ अमित पान न्यूजटित पटना और यहाँ वक्त है ब्रिक का आप देखते रहें न्यूजटित